नमस्कार दोस्तों, the GS time में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए बाल विकास एवं शिक्षाशास्त्र के Pedagogy से टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन लाए हैं जो बेहद इंपॉर्टेंट हैं, कई बार परीक्षा में आ चुके हैं, जिसका उत्तर आपको हमेशा याद ही होना चाहिए। इस वीडियो में हम आपसे 20 क्वेश्चन पूछेंगे। प्रत्येक क्वेश्चन के आंसर को सोचने के लिए हम आपको 5 सेकंड का मौका भी देंगे। अगर आपको 5 सेकंड से ज़्यादा समय चाहिए तो वीडियो को वहीं पे आप रोक करके आंसर सोच भी सकते हैं। उसके बाद हम आपको उसका उत्तर बताएंगे। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। क्वेश्चन है, बालक में संस्कारों का प्रारंभ कहाँ से होता है? इसका सही आंसर है बी, परिवार। यानी कि बालक में संस्कारों का प्रारंभ सबसे पहले परिवार से ही शुरू हो जाता है। क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा गर्भाधान काल की अवस्था नहीं है? इसका सही आंसर है ए, शैशवावस्था। तो दोस्तों डिंब, बीजकरण और भ्रूणावस्था यह गर्भाधान के पहले की अवस्था है, लेकिन जो शैशवावस्था है वह गर्भाधान के बाद की अवस्था है, इसलिए ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव जीवन की मनोभौतिक एकता कहलाती है। इसका सही आंसर है ए, मन तथा शरीर का विकास। यानी कि मानव शरीर की भौतिक एकता मन तथा शरीर का विकास ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्भ में सर्वप्रथम किस चीज़ का निर्माण होता है? दोस्तों यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद हमेशा रखिएगा। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि बालक का सर्वप्रथम गर्भ में सिर का निर्माण होता है, उसके बाद पैर का निर्माण होता है। इसीलिए कहा गया है कि विकास हमेशा सिर से पैर की ओर होता है, इसलिए ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जन्म के समय शिशु में कितनी हड्डियां होती हैं? जन्म लेता है शिशु तो उस समय उसके अंदर 270 हड्डियां होती हैं, लेकिन जैसे जैसे वह बड़ा होता जाता है हड्डियों की संख्या कम होती जाती है और लास्ट में आपको पता ही है कि मनुष्य में 206 हड्डियां रह जाती हैं, इसलिए इसका सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है, बालक जमीन पर से अपने पसंद की वस्तु उठा लेता है, आपके अनुसार वह बालक किस आयु का होगा? तो दोस्तों जब बालक 8 से 9 माह का हो जाता है तो वह अपनी मनपसंद का वस्तु जमीन पर से उठाना शुरू कर देता है। यदि आप जमीन पर कोई खिलौना रख दें और उसी के बगल में बहुत सारा पैसा रख दें तो बालक को जो पसंद आएगा वही उठाएगा। आपको पता ही है बालक को क्या पसंद है, खिलौना ही उठाएगा, इसलिए ऑप्शन डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने का आदर्श काल माना गया है। तो दोस्तों सीखने का आदर्श काल शैशवावस्था को माना गया, यह वैलेंटाइन महोदय ने कहा है, इसलिए ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बालक पड़ोसी के घर में अपनी माँ की गोद में खेलता हुआ सो जाता है। उसी के माँ के द्वारा उसके पड़ोसी के यहाँ बिस्तर पर सुलाते ही वह रोना प्रारंभ कर देता है। आपके अनुसार यह बालक किस आयु का होगा?
तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी, दस माह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक की सोच अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभवों एवं प्रत्ययों से होती है, यह अवस्था है। इसका सही आंसर है ए, सात से बारह वर्ष तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर्सरी कक्षा से शुरुआत करने के लिए कौन सी विषय वस्तु सबसे अच्छी मानी जाती है? दोस्तों नर्सरी कक्षा से शुरुआत करने के लिए सबसे बेस्ट विषय वस्तु मेरा परिवार है, इसलिए ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में बाल विकास के अध्ययन की शुरुआत कब हुई थी? तो दोस्तों भारत में बाल विकास की शुरुआत 1930 ईस्वी में हुई थी, इसलिए ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक क्रिकेट खिलाड़ी अपनी गेंद के कौशल को विकसित कर लेता है पर यह उसके बल्लेबाजी के कौशल को प्रभावित नहीं करता है, इसे कहते हैं। तो दोस्तों इसे शून्य प्रशिक्षण अंतरण कहते हैं, इसलिए ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शर्म तथा गर्व जैसी भावना का विकास किस अवस्था में होता है? तो दोस्तों शर्म एवं गर्व जैसी भावना का विकास बाल्यावस्था में होता है, इसलिए ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक विद्यालय के बालकों के लिए निम्न में से किसे बेहतर मानते हैं? तो दोस्तों प्राथमिक विद्यालय के बालकों के लिए सबसे बेहतर स्वयं के द्वारा किया गया अनुभव ही सबसे बेहतर माना जाता है, इसलिए ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जन्म के समय शिशु क्यों रोता है? तो दोस्तों जब बालक जन्म लेता है तो वह नए परिवेश में आ जाता है, नए वातावरण में आता है, जिसके कारण वह रोना शुरू कर देता है, इसलिए ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी विशेषता किशोरावस्था की नहीं है? इसका सही आंसर है स्पष्ट एवं स्थिर आत्मप्रत्यय, यानी कि डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के अनुसार संवेदी क्रियात्मक अवस्था कौन सी है? तो दोस्तों जब बालक जन्म लेता है उससे लेकर के और दो वर्ष की अवस्था को संवेदी क्रियात्मक अवस्था कहते हैं, इसलिए ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छात्रों के सही मूल्यांकन के लिए निम्न में से किस विधि का प्रयोग किया जाना चाहिए? तो दोस्तों छात्रों का सही मूल्यांकन करने के लिए जो विधि प्रयोग की जाती है उसे सतत मूल्यांकन कहते हैं, इसलिए ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छोटा शिशु खिलौने तथा अन्य वस्तुओं को फेंक कर उसके भागों को अलग करके किस भाव को दर्शाता है?
तो इसका सही आंसर है सी, जिज्ञासा प्रवृत्ति, यानी कि वह बालक उसको खोल खोल कर देखना चाहता है कि इसके अंदर है क्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य बच्चे के साथ चलता है, उसके मुड़ने का अनुकरण करता है और बच्चे की बात सुनता है, यह कथन बालक की किस लक्षण की ओर इंगित करता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी, सजीव चिंतन, यानी कि जो बालक है वह सजीव चिंतन करता है, इसलिए ऑप्शन सी सही है। तो दोस्तों आज का 20 क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। आपने 20 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन का आंसर सही सही दिया है हमें कमेंट सेक्शन में लिख करके ज़रूर से ज़रूर बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती हो और आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर रहे हैं, जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपको ऐसे वीडियो प्रोवाइड करते रहते हैं। हम आपसे अगली वीडियो में किसी नए वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।